पूरे चैप्टर 65 के रिलीज होने से पहले एक और इमेज मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूंगा भाइयों। यहाँ पर moro ने खुद को अर्थ के साथ मर्ज कर लिया है। अब इसे मर्ज कहेंगे या फ्यूजन पता नहीं, लेकिन जो moro यहाँ पर कर रहा है वैसा ही शायद हमने पहले भी कहीं देखा है, जब जमासू लास्ट में पूरे यूनिवर्स में ही समा जाता है। यहाँ भी moro अब अर्थ के साथ जुड़ चुका है और goku पर हमलों की बौछार कर रहा है। अब सवाल यह है कि goku लड़ेगा किससे? moro को मारने जाएगा तो बेचारी पृथ्वी का ही बुरा हाल होगा। अल्ट्रा इंस्टिंक्ट तेज और ताकतवर है, लेकिन moro के इन चालों के सामने अल्ट्रा इंस्टिंक्ट भी फेल हो सकता है, क्योंकि goku moro के हमलों से तो चलो बच जाएगा, लेकिन खुद हमला कहां पर करेगा? moro ऑलरेडी जानता है कि goku अल्ट्रा इंस्टिंक्ट का ज्यादा देर तक इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो यहां पर जरूर moro ऐसा ही कुछ प्लान कर रहा है कि मैं इसे मौका ही ना दूं कुछ करने का। तो हो तो कुछ भी सकता है भाइयों, लेकिन ये इमेज सच में ऑसम तो काफी है यार। भले ही goku ने गलती कर दी है बहुत बड़ी moro को एक और मौका देके, लेकिन इसी बदौलत शायद हम मास्टर्ड अल्ट्रा इंस्टिंक्ट को अब और भी बेहतर जान पाएंगे। तो ये लास्ट इमेज है जो मैं आप सबके साथ शेयर कर रहा हूं चैप्टर 65 से। अब पूरे चैप्टर के रिलीज होने पर ही सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो आप बताओ आपको क्या लगता है इस इमेज के बारे में और इस एक छोटी सी वीडियो के बारे में। मैं मिलूंगा आप सबको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, सादर प्रणाम।